हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे 7 मार्च के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs. अगर आपने अभी तक EXAMORIENTED को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जाओ सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट में ज़रूर बताइए, बताइए कीजिए कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। अगर आपको कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो वो भी आपको ज़रूर किए जाएंगे। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको हमेशा की तरह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज का देववाक्य है, कामयाबी के दरवाजे उन्हीं के लिए खुलते हैं जो उन्हें खटखटाने की ज़रूरत करते हैं। तो हमेशा दरवाजे खटखटाते रहिए, मतलब मेहनत करते रहिए, मेहनत करते रहेंगे, एक दिन दरवाज़ा ज़रूर खुलेगा आपकी मेहनत का, आपकी किस्मत का, और आप सफल हो जाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित और आप देख रहे हैं EXAMORIENTED 3.0। चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा था, वो क्वेश्चन था हाल ही में Manohar Parrikar of the year of the record नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है बामन सुभा प्रभु ने। आज का सेशन शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, उदयपुर विज्ञान केंद्र का उद्घाटन हाल ही में किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है त्रिपुरा में। त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर हैं बिप्लब कुमार देब, गवर्नर हैं रमेश बैस और यहाँ की राजधानी है अगरतला। ठीक है, अगर आप वीडियो, अ, पूरी नहीं, नहीं भी देख पा रहे हैं तो आप पीडीएफ जरूर पढ़ी-, पढ़िए, क्योंकि अगर आप वीडियो पूरी देख भी रहे हैं तो, अ, थोड़ा अगर आपको पीडीएफ भी एक बार देख लेंगे तो आपको वो सब रिकॉल हो जाएगा। त्रिपुरा के राज्यपाल रमेश बैस ने 28 फरवरी 2021 को त्रिपुरा के उदयपुर में उदयपुर विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया। इसका मुख्य बिंदु ये रहने वाला है कि उदयपुर विज्ञान केंद्र 6 करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया गया है। यह राशि भारत सरकार के संस-, सांस्कृतिक मंत्रालय और त्रिपुरा सरकार के विज्ञान प्रौद्योगिकी और पर्यावरण विज्ञान पर्यावरण विभाग द्वारा वित्त पोषित है। विज्ञान केंद्र की स्थापना के साथ राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद NCSM global rich list 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो ये रहे हैं, आपने देख लिए हैं, एलोन मस्क। एलोन मस्क ये टेस्ला के भी मालिक हैं और स्पेस एक्स के भी, जो, अ, स्पेस एजेंसी है स्पेस एक्स, ये उनके भी ओनर हैं, और टेस्ला जो, अ, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाती है, जो कि इंडिया में जल्द से जल्द आने वाला है। हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 का 10वां संस्करण जारी किया गया है, जिसमें 2402 कंपनियां और 68 देशों के 3228 अरबपति शामिल हैं। रिपोर्ट में यह दर्शाया गया है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के बावजूद दुनिया ने 2020 में हर हफ्ते 8 अरबपति जोड़े और एक साल में 421 उनकी कुल संख्या रिकॉर्ड 3288 तक हो गई। ठीक है, अब आप बाकी जो भी पढ़ना है आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, अगला है, आप देख लीजिए जो शीर्ष के 3 अरबपति हैं वो कौन-कौन हैं। तो टेस्ला के अध्यक्ष एलोन मस्क, इनकी अगर संपत्ति आप देखेंगे तो एक सौ इक्यावन बिलियन डॉलर जुड़ने के बाद उनकी कुल संपत्ति 197 बिलियन डॉलर हो गई है।
दूसरे हैं अमेज़न के जो सीईओ हैं, जो सीईओ अब तो खैर चेंज हो गए हैं, सीईओ नहीं रहे वो, अब तो वो सीधे फाउंडर ही हैं। तो जेफ बेजोस उनकी 189 बिलियन डॉलर की कुल संपत्ति के साथ दूसरे स्थान पर इस टाइम पर हैं वो। और तीसरे हैं बर्नार्ड आर्नोल्ड, ठीक है। तो ये जो हैं, ये इनके जो मुख्य कार्यकारी लुइस वुइटन एस ई, दुनिया की सबसे बड़ी लग्जरी सामान कंपनी 114 बिलियन डॉलर की कुल संपत्ति के साथ तीसरे स्थान पर ये आ चुके हैं। तो ये टॉप थ्री आप याद रखिएगा, संपत्ति याद रखने की जरूरत नहीं है, बस तीन टॉप बस बहुत है। अब इस सूची में अब आप देखना चाहें तो बहुत चीज़ें हैं, कई सारी हैं, आप वो भी आप इसमें से पढ़ सकते हैं, ठीक है, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। संयुक्त कमांडर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है गुजरात में। गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी, गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और यहाँ की राजधानी है गांधीनगर। लगता है राजधानियाँ तो आपको रट ही जाएंगी, राजधानियाँ तो आप नहीं भूलने वाले अब। गुजरात के केवड़िया में तीन दिवसीय संयुक्त कमांडर सम्मेलन आज से शुरू होगा। इस तीन दिवसीय वार्षिक आयोजन में तीन सेनाओं की संयुक्त कमान, रणनीति, रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता और क्षेत्र में आने वाली चुनौतियों पर विशेष रूप से चर्चा होगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कल भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना के शीर्ष कमांडरों को संबोधित करेंगे। सम्मेलन के दौरान एक नई वायु रक्षा कमान और समुद्री कमान स्थापित करने पर विचार विमर्श होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं चार मार्च को। भारत में हर साल चार मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य दुर्घटनाओं से रोकने के लिए किए गए किए जाने वाले सुरक्षा उपायों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस को अब पूरे एक सप्ताह तक मनाया जाने लगा है। इस बार राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस चार मार्च से दस मार्च तक मनाया जाएगा। ये डेट आप स्पेसिफाई कहीं लिख लेना, याद कर लेना, या फिर आप पीडीएफ के थ्रू पढ़ते रहना। ये डेट मेन है चार से दस जनवरी, ठीक है, एक सप्ताह के लिए। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस की जो थीम है ये भी बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। हर साल राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के लिए एक नई थीम होती है, वो ऑब्वियसली हर बार होती है, पर इस वर्ष की थीम सड़क सुरक्षा मतलब रोड सेफ्टी, ठीक है, याद रखिएगा जो थीम है वो है सड़क सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रेल मंत्री ने कब तक संपूर्ण रेल नेटवर्क के विद्युतीकरण की घोषणा की है? तो ये की है 2023 तक। 2023 तक संपूर्ण रेल विद्युतीकरण हो जाएंगी। जो आज के समय पर डीजल से चल रही हैं वो भी अब डीजल खत्म।
तीन वर्ष में देश की सभी रेलवे लाइनें, लाइनों के विद्युतीकरण का लक्ष्य रखा गया है। इसके साथ ही 2030 तक भारतीय रेलवे विश्व की पहली प्रदूषण रहित रेल बन जाएगी। पीयूष गोयल ने कहा है 2023 सभी ट्रेन डीजल मुक्त हो जाएंगी। तो अब पीयूष गोयल रविवार को पत्रकारों से बातचीत करते करते उन्होंने अपने ये बात कही, जिसके कारण दिल्ली सहित पूरे देश को वायु से, वायु प्रदूषण से राहत मिलेगी। फिर रेल मंत्री और सड़क में निवेश से विकास में तेजी आएगी, ये भी पीयूष गोयल जी ने कहा है। आप इसके बारे में जो भी पढ़ना आप पढ़ सकते हैं, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस कमांडो एवं कंट्रोल सेंटर बनाने की मंजूरी हाल ही में किस राज्य ने दी है? तो ये दी है आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, गवर्नर हैं बिस्वाभूषण हरिचंदन और यहाँ की तीन राजधानियां हैं अमरावती, विशाखापट्टनम और कुरनूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगरपालिका प्रदर्शन सूचकांक 2020 में कौन शीर्ष पर रहा? तो ये रहा इंदौर। इंदौर कहाँ का शहर है? तो यह मध्य प्रदेश का। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने नगरपालिका प्रदर्शन सूचकांक 2020 की अंतिम रैंकिंग जारी की। रैंकिंग ने नगरपालिकाओं को उनकी आबादी के आधार पर दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया। एक है मिलियन प्लस श्रेणी और दूसरी है मिलियन से कम वाली श्रेणी। नगरपालिका प्रदर्शन सूचकांक नगरपालिकाओं को बेहतर नियोजन और प्रबंधन में मदद करेगा। शहर प्रशासन में अंतराल को भरने और अपने नागरिकों के लिए शहरों के रहने की जगह में सुधार करेगा। मिलियन प्लस जो जनसंख्या की श्रेणी है उसमें इस सूची में इंदौर सबसे नंबर वन पर है और इसके बाद सूरत और भोपाल। मिलियन से कम वाले जो है उसमें नई दिल्ली नगर पालिका लीडर के रूप में उभरी है, उसके बाद तिरुपति और गांधीनगर, ठीक है। और बाकी इसमें और भी कुछ पॉइंट्स हैं वो आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में कौन शीर्ष पर रहा? तो ये रहा बेंगलोर। बेंगलोर कहाँ का शहर है? ये तो ये है कर्नाटक। कर्नाटक की राजधानी भी है बेंगलोर। बेंगलुरु आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी द्वारा जारी सरकार की ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में शीर्ष शहर के रूप में उभरा है। 111 शहरों में से पुणे दूसरे और अहमदाबाद तीसरे स्थान पर था। स्मार्ट सिटीज प्रोग्राम के तहत 111 शहरों ने 2020 में किए गए मूल्यांकन अभ्यास में भाग लिया था। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में निम्नलिखित दो श्रेणियों में शहरों को स्थान दिया गया है। मिलियन प्लस आबादी वाले शहर जिनकी आबादी एक मिलियन से अधिक है और मिलियन से कम वाले शहर जिनकी एक मिलियन से कम है। डेटा चुनौती के कारण पश्चिम बंगाल से कोई शहर शामिल नहीं किया गया है।
मिलियन प्लस श्रेणी में बेंगलुरु इस श्रेणी में शीर्ष प्रदर्शन किया है। दूसरा इसके बाद पुणे, अहमदाबाद, चेन्नई, सूरत, नवी मुंबई, कोयम्बटूर, बड़ोदरा, इंदौर और ग्रेटर मुंबई का स्थान रहा। और मिलियन से कम वाले इस समूह में शिमला को ईज ऑफ लिविंग में सर्वोच्च स्थान, ठीक है, याद रखना। अगर आप मिलियन प्लस की बात करेंगे तो बेंगलोर है और मिलियन कम से वाले में बात करेंगे तो शिमला नंबर वन पर। शिमला कहाँ का शहर है? तो शिमला है हमारा हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की राजधानी भी है। हिमाचल प्रदेश की एक और राजधानी है, वो है धर्मशाला। इसके बाद भुवनेश्वर, सिलवासा, काकीनाडा, सलेम, बिल्लौर, गांधीनगर, गुरुग्राम, दावणगेरे और तिरुचिरापल्ली थे। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स, इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Q S world subject ranking 2021 में कितने भारतीय संस्थानों ने शीर्ष 50 में जगह बनाई है? तो ये बनाई है तीन कंपनियों ने। क्यू एस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी ने गुरुवार को 2021 की सब्जेक्ट रैंकिंग जारी की। इसके बाद आईआईटी के तीन पाठ्यक्रम रैंकिंग में क्रमशः तीस, बयासी और बयानवे स्थान मिला है। वहीं S R M institute of science and technology को 101 से 150 ब्रैकेट लिस्ट में शामिल किया गया है। इंफॉर्मेशन के क्षेत्र में आईआईटी मद्रास के कंप्यूटर विज्ञान पाठ्यक्रम को एक सौ चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि अन्ना यूनिवर्सिटी को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है। वेल्लोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी को तीन सौ इक्यावन से 400 रैंक ब्रैकेट में दर्शाया गया है। इस साल वर्ल्ड लेवल पर सिविल इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट स्टडी और मैथ्स को भी टॉप 20 में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस वर्ष को बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित करने का प्रस्ताव स्वीकार किया है? तो ये किया है 2023 को। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित करने के भारत द्वारा प्रायोजित प्रस्ताव का सर्वसम्मति से अनुमोदन कर दिया है। इस प्रस्ताव का उद्देश्य बाजरे के फायदे के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 नाम के इस प्रस्ताव को भारत के साथ बांग्लादेश, केनिया, नेपाल, नाइजीरिया, रूस और सेनेगल ने समर्थन दिया, जबकि 70 से अधिक देशों ने इसे सह प्रायोजित किया। इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट्स में बताना है। उत्तर प्रदेश जनवरी में अपना स्थापना दिवस किस दिन मनाता है? ठीक है, आपको डेट दी हुई है, इसका आंसर जल्द से जल्द कमेंट में बताइए और इसका आंसर जरूर बताइएगा, और अगर डिटेल में बताएंगे तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी। आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो जरूर ही कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। और पीडीएफ हमेशा की तरह आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बेहतरीन करंट अफेयर के लिए बने रहिए इस चैनल के साथ। Thank you.